असलाम अलेकुम मेरे सिंद्ध की गयूर अवाम मेरे भाई, मेरी बेनों, मेरी माओं आप सबको असलाम अलेकुम भेज पगारा शाजी पीपी छाजा नारा हक सजा नारा भेज पगारा अभी अर्बाब साब ने सही कहा था जरा एंबुलेंस गोर से चेक कर लेते कहीं इसमें जियाले तो नहीं है जो गश्ष खाकर गिर गए है जिनको समझ नहीं आ रही कि वो कब तक अपनी वो कहते ने कि छुपाने वालों के पीछे छुपेंगे मैं पहले भी उनको कहा था कि सिंद्ध की अवाम जाग चुकी है सिंद्ध के साथ जो पंदरा सालों में इनों ने किया है वो कहते हैं ना कि मैं तो इसमें सब ताकतवर हलके आ जाते हैं किसी एक पर तनकीद नहीं है सब को अभी हम सब महब्ब से प्रगाम दे रहे हैं और ये प्रगाम हम लोगों ने पंदरा साल दिये रखा है अब आम उके बुद्धायो कि क्या महब्बत को कमजोरी समझते हैं महब्बत ताकत होती है तो आज हम सब ने यहां पर खड़े होकर बताया है कि हमारी मुहबबत को कमजोरी ना समझा जाए कि अगर हमें अपने मुल्क को कौम से अपने वतन से प्यार हैं तो हम इसकी हिफाज़त करना भी जानते हैं और इसके ओपर जो गंदी नजर रखे उन आखों को निकालना भी जानते हैं कि भेच पगारा आज आप लोगों का जोशो जजबा देखके मैंने सिर्फ किताबों में डॉकुमेंटरी में या अपने घर के बड़ों से वो जंग आजादी का सुना था सुरिय बाश्या रह्मतुला लह का दोर सुना था लेकिन आज आप लोगों को देखकर मेरी आँखों के सामने वो मनजर घूम गया कि उस वक्त वो क्या मनजर होगा कि कैसे हुरों ने उन फीन फिरंगियों को भगाया होगा लेकिन फिर एक बात और भी है मेरे भाईयों जड़ा अंग्रेज होया वो गैरतमंद होया अंग्रेज गैरतमंद थे हमारा पाला इतने गैरतमंदों स नहीं पड़ा तो अपने हग की जंग खुद लड़नी पड़ेगी मैं तो कहती हूँ कि आप लोग भी क्यों खामोश बैठे हो जो मैं यहां पर अभी सांगड का हाल देखकर आई हूँ और स्पेशिली पीर साथ जो जमायत के साथ वहां पर जल्म है कि जमायत ही के अलाकों में कि जो वो कहते हैं कि तमाम सहूलतें वो लगता है कि एक अरिया दूसरा है और जहां जमायत बसती है वो कोई दूसरा स्यारा है कि उन्होंने बुख्स में जमायत की बुख्स में उसकी महबत जो उनकी महबत अपनी जमायत और अपने मुलकों कौम से है उसमें उन लोगों ने उनके साथ जो सलूक किया है वो मैं सब अपनी आँखों से देखकर आई हूँ तो मेरा कि ये मैं अब सब मीडिया कवरिज कर रहे हैं और ये जो यहाँ पर नारे के जो मुलक के लिए कि ये उन सोए हुऊं को जगा दें खुदा के लिए चीफ जस्टिस सहाब आप तक मेरी आवास पहुंच रही है कि यहाँ पर लोग अपने हक के लिए बाहर निकल रहे हैं एक सिंध की सबसे बड़ी जमात इस एलेक्शन को माननी रही और आप टीवी पर आके पूछ रहे हैं कि क्या एलेक्शन हो गए वजीर आजम कौन है पहले तो मैं इसको मजाग समझी थी लेकिन फिर समझ आई कि यह तो मजाग हम 25 करोड कीड़े मकोड़ों के साथ हो रहे है चीफ एलेक्शन कमिशन कहा है और बहुत से लोग उनके लिए बॉल रहे हैं सोशल मीडिया पर के उनको इस्तीफा दे के घर ज कलना चाहिए कि जो इन लोगों ने एंटी स्टेट यहां पर जो किरदार अदा किया है और जो एलेक्शन कमिशन में इस पीपल्स पार्टी के टाउट बैठे हुए जो इनके टाउट बैठे हुए जो निसार दुरानी ने किया है उसको तो आर्टिकल 6 लगा के यही बड़ किया है यहां पर यह कहते हैं कि वह कि इन लोगों ने कि हमें वोट नहीं मिला अरे वह तुम लोगों को का वोट जो आप लोगों का वो कहते हैं ना कि मैं कुछ लिखा था एक सकेंद बेच पगारा हक सज्जा नारा तो वो इनके लिए यह है कि जूटों ने जूटों से कहा सच बोलो जूटों ने जूटों से कहा सच बोलो सरकारी एलान हुआ है सच बोलो घर के अंदर जूटों की एक मंडी है और दर्वाजे पर लिखा है कि सच बोलो तो कल एक प्रेस कॉनफरेंस हुई जिसमें कहा गया कि पीर साफ या जीडिये के फोरम को इस्तमाल किया गया है तो मैं यहां पर कहना चारी हूँ अपने बीबी के फर्जन मोहतरम बिलावल भुटो सहाब से कि बिलावल भुटो सहाब आंखें खोलें कि आपकी पार्टी को यरगमाल बना लिया है चार लोगों ने यहां सिंद में चार लोगों ने आपकी पार्टी को यरगमाल बनाया हुआ है कि वो चार पाँच लोग किस तरीके से सिंद पे हकूमत कर रहे हैं चाहे वो सिंद की सेहत का मामला हो अभी जितने एक्जैम हुए सिंद सर्विस के वो कर रात एक करोड में सीट बेच भी दी यहां पर सिंदियों का सोदा क्या वो तालीम हो क्या सहत हो कि यह सुनने वाले सुने कि वो पंजाबी में कहते कि अपनी चर्प मंजी थले डांग पेरो अपने घर में देखो कि आपके घर में चोर कौन है कि जिन्होंने सिंद की अवाम के साथ ऐसा किया है और यह अकेले जिस नहीं कर सकते मुझे माफ कर दीजिएगा कि यह मैं बात कर रही हूं कि यह यहां पर सिरफ एक ट्वेलर है अगर सिंद का हक वापिस नहीं किया गया तो जहां पर मुक्ददर हलके बैठते हैं ये अगला इतचाज वहां पर भी हो सकता है सिंद्ध की अवाम अगर फिरंगियों को भिगा के अपने सिंद्ध को आजाद करवा सकती है तो ये एक मुठी भर जमात वो कहरें न के सब खाने वालों की जमात के पी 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 के अबा हूं पी वो जो पी पी करके अपने यहां पर अपनी हकूमत यहां पर की वी हैं उनको भगा भी सकते हैं तो ये आखें खोलें बीबी साहीबा का एक बियान था नोजशिरिफ के लिए कि वो इदारों को कमजोर करते हैं इदारों को मतलब मना रिश्वत डे उनका पैसा किराएं उनको कमजोर उनको वो करते हैं तो आप क्या हो रहे हैं तो मेरी अपने मुक्तदर हलकों से मुझे माफ कर दीजेगा अपनी मेरी establishment से भी यही गुजारिश है कि खुदा के वास्ते इस मुलक के मुस्तक्बिल से ना केलें हम सब महब्बे वतन पाकिस्तानी है पीर साब की जमाद बॉर्डर के उपर भी हैं वहाँ पर वहाँ पर सबसे ज़्यादा जान देने वाली हमारी हुर फोर्स है और यहाँ पर जो लोग आएवें उसमें कितने शहीदों शहीदों के वारिस है यहाँ पर तो हम पर वो थोड़ा शफकत की नजर करें और इस मुलक पर वो कहरें ने कि जो हम सब मुलक से मुहब्बत करने वाले हैं उनको ऐसे लोगों के हवाले ना करें कि जिनका एजेंडा ही मुल्क लूटना हो वैसे आपस की बात है आप लोग मुझे बताएं इतने पैसों का ये करेंगे क्या ये तो न खा सकते हैं न पहन सकते हैं न ओड सकते हैं इतनी हवस क्यों है अबा सिंद को सिरफ इन्होंने कबर्स्तान बनाया हुआ है बच्चे बाहर, पैसा बाहर, घर बाहर दफन होने के लिए यहाँ पर आजाते है कि अबा मुझे पी जे पैरन में दफनाई जो अल्ला मुझे इतनी ताकत हुज्यात है अल्ला में मौज़ा दिखा दे के पी भी लत हड़ें के हल लहने के बजायो बाहर जिदर से इसने लूट के मेरे मुल्क का पैसा रखा है इसको वही पर ही दफा करो तो मैं एक वो कह रहे रहा कि किसी के लिए शेर मुझे पढ़ना है अपने जो ताकतवर हलके हैं न दस बाराँ लोगे जादा नहीं है दस बाराँ लोगे जादा नहीं है वो फैसला करते हैं कि हम जो भेड भकडिया है ये पास साल हमें कौन हाकेगा कौन हमारा खून पीएगा और कैसे पीएगा तो मैं उनको बोल रही हूं कि नया सूरच निकाला जा रहा है दिये में तेल डाला जा रहा है हमी बुनियाद का पत्थर हमें ही घर से निकाला जा रहा है तो ये नहीं हो सकता ये नहीं हो सकता तो खुदा के वास्ते को इस मुलक से महबत का सबूत दे सिर्फ हम नगमें गाकर इस मुलक से महबबत का सबूत नहीं दे सकते अगर आपके हाथ में ताकत है तो आपको इस मुलक से महबबत का सबूत देना पड़ेगा आप एक करफ जमात को सिंद उनके हवाले नहीं कर सकते यह ऐसे कैसे हो सकता है कि पूरी यहाँ पर आपने जीडियो को कि यहाँ लाखों का मजवाँ उनको दिखाई नहीं दे रहा कि यह लाखों का मजवाँ क्या इस लाखों के मजवाँ ने हमें मुस्तरत किया है को खुदा का खौफ करें इस से ज्यादा बोलेंगे तो वो फिर कहेंगे ना कि वो बात फिर कहीं और निकल जाएगी अच्छी बात नहीं है कि वो यहां पर आग लगाने वाले भी होते हैं कि वो बात को कहीं का कहीं का रुख दे दे तो मैं ये धरना नहीं रुके गा ये हर जिले पे उसकी हद तक दर्ना होगा और उसके बाद ये हम खुद से हर बंदा हर बंदा आज के बाद मेरा भी आज के बाद इहतजाज है जहां पर मैं जुल्म होता देखूंगी जहां पर अपने लोगों से जुल्म होता देखूंगी मैं इहतजाज करूंगी अब खुदा के वास्ते चुप नहीं रहना, क्या आप चुप रहोगे, अपने हक के लिए खड़े हो, क्या सवाल पूछेंगे, क्या हमारे बच्चे स्कूल से बाहर क्यूं है, सिंद के पैसे कहां गए, और सांगड के OGDCL जे पैसे किदर गए, क्यों इनका पेट नहीं भड़ता, तो बस अपने हक को पहचाने, बहुत सारे लोग हैं, मैं तो वैसे ही एक ये पूरा सांगड देखके, मैं इतनी जजबाती हुई हूँ, कि काश, कि कुछ कतल की इजाज़त मेरे रब ताला ने दी वी होती, तो आज तलवार लेकर निकल जाती और गर्दन सर से कलम कर देती मै अपना ख्याल रखिए गया, और इस जजबे को कभी कम न होने दे, इन्शाला ताला हालात बदलेंगे, और हम तो उस जमायत, उस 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 खानदान के मुरीद हैं, कि जिनों ने कहा वतन या कफन, आजादी या मौत, खिताब लेने वालों में से नहीं, उन्होंने कहा कि मेरे पास जो खिताब है, पीर पगारो, ये खिताब ही बहुत है, अपनी जान का नजराना दे दिया, वरना तो वो कहते ना कि उस वक्त सोशल मीडिया भी नहीं था, किसी को क्या स्टोरी पता चलती, अपनी जान दे दी लेकिन जलम के आगे नहीं जुके, तो साथ ही रहना तो वो उस वक्त भी मैंने कहा था, बहुत से लोगों को बहुत तकलीफ हुई थी, कि उस वक्त भी हुसैन थे और सामने तीर था, आज भी हुसैनी गादी और सामने तीर है, तो यजीद ने भी एक वोट ही मांगा था, तो हम भी उनी के followers हैं जुकेंगे नहीं गर्दन काटनी है गर्दन काट दें और आज मैं बोलती हूं कि अगर मेरी जुबान भी किसी को मेरे बोलना बुरा लगता है तो सामने खड़ी हूं तो फिर गोली यहां आनी चाहिए यहां नहीं आनी चाहिए क्योंकि यहां पर गोली जाएएड़ा को यहां जाएए़ाग को अपयाँपी यहाँवगेज ड्रह भी यहां पर खड़ी हूं आनी ऑूचारा करेफ्ट दो करेफ्टारा करेफ्टास करेफ्टास करे टिर्वरी करें दो